हिमाले वन अनुसंथान संस्थान शिम्लाद्वारा रविवार को रामपुर्ग के बुशेहर सदन में एक दिवसी औशदिय पोधों की खेती पर प्रशिक्षन कारिक्रम का आयोजन गिया गया इस अउसर पर रामपुर्वा शिम्ला के आसपास के गाउं के लगभग 35 प्रगती शील किसानों एवं महिलाओं ने भाग लिया प्रशिक्षन कारिक्रम में हिमोड के अध्यक्ष आरेस में नहास ने कहा कि रामपुर्ग क्षेत्र की अनुकूल जलवाई होने के कारण क्षेत्र में ओशदिय पोधों की अपार संभावना है उन्होंने उमीद जताई इस शिविर में पैग्यानी को द्वारा दी गई जानकारी से किसान भाई लाभानवित होंगे और ओशदिय पोधों की व्यवसाई केती के रूप में अपना कर अपनी आर्थिक सिधी को सुधारने में भी सफल होंगे हिमाचल दिस्तक वेब टीवी के लिए रामपूर्बु शहर से रमेश शर्मा